कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हिमांशु नारंग और आप देख रहे हैं Karnal Breaking News. मेहनत, लगन, स्ट्रगल, ये तमाम चीजें सामने आती हैं जब आप बॉलीवुड का सफर तय करते हैं, जब आप अपने घर से एक बैग उठाकर मुंबई जाते हैं। अगर आपको बॉलीवुड में काम करना है तो माया नगरी तो जाना पड़ेगा। हमारे साथ रोबिन सोही मौजूद हैं। ये करनाल के नीलोखेड़ी के एक हल्के से हैं। नीलोखेड़ी एक बहुत छोटा सा इलाका है, अगर बात की जाए हरियाणा की या माया नगरी के सामने की, तो वहाँ से वो निकले, उन्होंने अपने स्ट्रगल की शुरुआत की, वो मुंबई पहुंचे और अब मुंबई में काम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि छोटे मोटे काम, अब उनका नाम है सीरियल्स के अंदर, फिल्म के अंदर, और पंजाबी इंडस्ट्री उन्हें अच्छा जानती है। लेकिन स्ट्रगल तो जिंदगी भर चलता रहता है, बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। हमारे साथ रोबिन सोही मौजूद हैं।
रोबिन
कैसा सफर रहा अब तक का? सात साल हो चुके हैं। सबसे पहला एक्सपीरियंस, क्या सोचा मुंबई जाना है, क्यों जाना है?
बेसिकली मेरे पापा का थोड़ा सा था कि मेरा बेटा थोड़ा अलग से लाइन में जाएगा, तो अपने यहाँ तो नॉलेज नहीं थी कि एक्टिंग क्या होती है, मॉडलिंग क्या होती है। तो हमारे यहाँ तो ये था कि मॉडलिंग मतलब टीवी पे जो गाने वाने आते हैं उसमें म्यूज़िक वीडियोस में मॉडलिंग होती है। तो फिर उसके लिए इंटरेस्ट बढ़ता रहा बढ़ता रहा, फिर मेरा खुद को ही इंटरेस्ट बढ़ गया उस चीज़ के लिए। मतलब एक छोटे बचपन की बात थी। तो फिर जब मैं ट्वेल्थ इलेवन ट्वेल्थ कंप्लीट हुई मेरी, तो फिर मैंने इसमें नॉलेज लेना स्टार्ट कर दी। तो फिर मैंने जैसे इंटरनेट आ गया तो इंटरनेट पर सब सर्च वर्च किया। तो फिर मैं कहा मॉडलिंग नहीं एक्टिंग करते हैं, मॉडलिंग करके कोई फ़ायदा नहीं है कि पंजाब जाएंगे फिर। तो फिर मैं बॉम्बे
कब गए कब थे आप नीलोखेड़ी से मुंबई?
2013 में 2013 में मैं गया था बॉम्बे। तो एक इंस्टीट्यूट था Zee institute of media arts, मतलब जीमा, वहाँ एक्टिंग कोर्स किया मैंने छः महीने का। और जब एक्टिंग कोर्स कंप्लीट करने के बाद मैं ऑडिशन देने गया, मैं मैंने कहा मैं तो एक्टिंग कोर्स किया, अब तो जाऊंगा मैं ऑडिशन देने, अब तो मैं कुछ, अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो जैसे ही गया, कहते ऑडिशन दिया, मेरा ऑडिशन ख़त्म हुआ तो कास्टिंग वाला था एक, कहता बेटा ये पर्ची ले, यहाँ पर एक्टिंग सिखाते हैं, क्लासेस लेके आया। <laughs> मैंने कहा मैं तो अभी छः छः महीने से ही सीख के आया हूँ। तो फिर बाद में समझ आया कि एक्टिंग कोई सिखा नहीं सकता, एक्टिंग एक्सपीरियंस के साथ आती है। एक्टिंग आप करते करते नहीं सीख, आप करते करते ही सीखते हो, एक्सपीरियंस होता है। तो फिर मैंने थिएटर ज्वाइन किया, एक वहाँ पर A B S A B B S theatre group है, तो तीन साल उनके साथ थिएटर किया। फिर इंडस्ट्री के बीच में फील्ड में कहीं जॉब वॉब की मैंने थोड़ा सा कास्टिंग में, तो फिर वहाँ से नॉलेज आई, फिर सीखा। तो तब मैं सत्रह साल का भी था, फिर बीस इक्कीस साल तक तो मुझे समझ आया करना क्या है, क्या है तो कैसे करते हैं। फिर धीरे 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 एक फिल्म मिल गई, फिर एड्स और म्यूज़िक वीडियोस करने लग गया था, प्रिंट शूट्स करने लग गया था। फिर एक फिल्म मिली थी मेरे को एकता, जो अभी जस्ट रिलीज़ हुई है लास्ट मंथ ही, वो डिले हो गई थी थोड़ा। उसके बाद फिर मैंने एक और फिल्म करी, राजा बरोड़िया नाम था उसका। उसके बाद मैंने कई टीवी शोज़ के लिए पायलट एक शूट होता है जिसके लिए आपको एक शो अप्रूव करने से पहले एक पायलट बना के भेजना पड़ता है, तो वो कई बार वही कास्ट को सेम लेते हैं शो में, कई बार चेंज कर देते हैं। तो ऐसे मैंने दो तीन पायलट्स भी किए थे कि मैं खाली मेन लीड ही देख रहा था।
रोबिन, जब मुंबई जाते हैं ज़्यादा सोच कर नहीं जाते, बस ये सोच कर जाते हैं कि काम मिल जाए, फिल्म में काम मिल जाए, बैग उठाकर हम लोग चल देते हैं। परेशानी बहुत आती है, खाने की परेशानी, रहने की परेशानी, बारिश का मौसम वहाँ अक्सर रहता है, बारिश में आप ऑडिशन देने जा रहे हैं, कई बार आपका फाइनेंस अच्छा नहीं होता है, घर से आपको ज़्यादा हेल्प नहीं मिल रही होती है, तो उस सिचुएशन के अंदर आप अपने आप को कैसे ढालें, आपने कैसे ढाला और जो लोग वहां पर अभी हैं वो अपने आप को कैसे ढालें?
देखो, मेरे को तो लगता है ये लक की बात है। तो मेरा एक दोस्त था, क्लासमेट था, वो बॉम्बे रह रहा था, फोटोग्राफी का कोर्स कर रहा था, अभिषेक महाजन नाम है, करनाल का ही है, अपने स्कूल मेट था मेरा। तो रहने की तो वहाँ सॉर्ट हो गया, वो एक पीजी में रहता था, उसने मेरे लिए एक बेड वहाँ सॉर्ट कर दिया। चलो रहने का टेंशन ख़त्म, खाना मम्मी ने बनाना सिखा ही दिया तो खाना भी बना लेते थे, तो खाना रहना सॉल्व हो गया, अब काम का था। तो थोड़े बहुत पैसे तो घर से ले ही लेते थे, तो तो काम का था, जैसे ढूंढना वूंढना स्टार्ट किया, जैसे थोड़ा समझ आया तो मैं खुद भी जॉब करने लग गया था वहाँ पर कास्टिंग में। तो एक अपनी लाइन में जॉब की मैंने, ताकि मुझे नॉलेज भी मिले और प्लस पैसे भी आते रहे। उसके बाद धीरे धीरे एक बार आप सोच लो मुझे घर से पैसे नहीं मंगवाने, फिर तो भगवान अपने आप देता रहता, पता ही नहीं चलता। और तब से वो आज का दिन है जिस दिन मैंने सोचा था आज तक नहीं मंगवाए, बल्कि दिए ही हैं। <laughs> तो काम भी आता रहता है।
इंसान इंसान सोचता है कि यार कुछ नहीं बन रहा, सीरियल भी नहीं मिल रही, एड भी नहीं मिल रही, वेब सीरीज भी नहीं मिल रही, चल बैग उठाकर वापस चलते हैं। बहुत लोगों, क्योंकि कहते हैं कि मुंबई में जितने लोग रोजाना आते हैं उतने से ज़्यादा जाते भी हैं, तो कई बार ऐसा माइंड में आता है यार कुछ भी नहीं बन रहा, हर जगह मैं नोट फिट हो रहा हूँ, क्योंकि ऑडिशन से पहले आपका लुक देखा जाता है और नोट फिट कर दिया जाता है। तो कई बार माइंड में आता है कि चल बैग उठाते हैं वापस चल जा चल चल पड़ते हैं। तो ऐसा आया कभी माइंड में?
अ, देखो ऐसा नहीं है कि मुझे कहीं not fit नहीं बोला होगा, <laughs> ऑब्वियसली बोला है तो, लेकिन फिर भी मैंने सोचा हुआ था यार यही है जो करना है। आपको पेशेंस चाहिए, आपको ये नहीं है कि डिग्री मिल गई जॉब ढूंढने चले जाओ, सर्टिफिकेट्स हैं चले जाओ, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। आपका लक है, उसके बाद आप टैलेंट दिखाओगे। जब आपको लक है तभी तो आप फिट होगे, आप तभी उसके लिए ऑडिशन दोगे, तभी आप आगे सेलेक्ट होगे। अगर आपका लक ही नहीं, आप तो पहुंचोगे नहीं ऑडिशन पे। मैं तो, मेरा मानना ये है। तो लक तो बहुत ही एक बड़े जगह पे उस आ, काम आता है लक तो। उसके बाद आपका टैलेंट है, उसके बाद आपकी लुक्स हैं, उसके बाद सब कुछ है। और सबसे बड़ी चीज़ आपको पेशेंस रखने पड़ते हैं। मतलब मुझे सात साल हो गए अभी मैं ढूंढ ही रहा हूँ, मतलब ऐसा ज़िंदगी भर ऐसा है, मतलब वो तो स्टाइल बदल जाता है।
जिंदगी भर ढूंढते रहे वो तो
आप अभी ऑडिशन देने जाते हो, खुद से जाते हो, अरे सर ऑडिशन है, तो पहले हमारा ऐसा था, आप खुद से कहते सर ऑडिशन आ जाओ, तो फिर थोड़े बाद ऐसा होगा सर घर पे आ रहे हैं, सर ये स्क्रिप्ट है कर लो, तो जैसे स्टार्स के साथ होता है। तो ये तो एक नज़रिया बदल जाता है, बट स्ट्रगल तो वही है।
थिएटर कितना अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि अक्सर देखा जाता है कि ये ज़रूर पूछा जाता है कि आपने थिएटर किया है या नहीं किया है। थिएटर करना भी बहुत ज़रूरी है। मैंने जितना देखा है कि एक एक अंतर आत्मा आपको जगाती है कि आप कितने परफेक्ट हैं उस चीज़ के लिए। आपने कितना थिएटर को वक्त दिया और अब भी जब वक्त मिलता है आपको तो वर्कशॉप वगैरह या थिएटर वगैरह कितना समय दे पाते हैं?
मैंने तो दो तीन साल थिएटर दिया, तो बेसिकली हमारा थिएटर है ए बी एस एस, तो ये हमारे राजेंद्र तिवारी जी हैं जो इफ्टा से थे, वो सिखाते हैं हमें। तो वो तो मेरे मतलब फादर की तरह ही हैं। तो अब वो तो ऐसे हैं कि बेटा समझते हैं, कहते हैं कभी भी आ, कभी भी कुछ भी क्लास ले, कभी भी प्ले कर, कभी भी कुछ कर। तो कभी भी मैं फ्री होता हूँ मैं चला जाता हूँ। अब मेरा तो अब घर वाला सिस्टम है, फीस फूस तो बहुत दूर की बात है। तो वो तो ऐसा ही है क्योंकि आपका रिलेशन बच जाता है, तीन चार साल से किया हमने, और फिर हम मैं अपने ग्रुप को आगे भी लेके जाता हूँ हमेशा से, ऐसा भी है। तो थिएटर तो मुझे लगता है कि अगर किसी को एक्टर बनना है, किसी को एक्टर बनना है, मॉडल नहीं, अगर एक्टर बनना है उसको लगता है कि मुझे ये करना है, तो मेरे को लगता है दिल्ली या फिर बॉम्बे जाके सबसे पहले उनको थिएटर ही करना चाहिए। ग्रेजुएशन करो ना करो, लेकिन थिएटर करो। थिएटर से
आपको लगता है कि मुंबई से पहले कुछ वक्त थिएटर के लिए या पढ़ाई के लिए दिल्ली या आपके जो बाकी इलाके हैं वहाँ देना जरूरी है?
नहीं, डिपेंड करता है। अगर आप कोई दिल्ली के हैं, जैसे जैसे अपने करनाल के हैं, अभी मतलब बॉम्बे जाना अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि बॉम्बे रह बॉम्बे खुद में ही एक बहुत बड़ी दिक्कत है, वहाँ पर रहना खाना बहुत ही एक्सपेंसिव है। तो दिल्ली में ही जाके मतलब जैसे जाके अपना थिएटर ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, दो तीन साल थिएटर प्ले किया, अपने आप को तैयार करके एकदम, मतलब अपना लहजा, अपनी बॉडी थोड़ी बहुत, और उसके बाद अपना परसेप्ट, अपने आप को परफेक्ट करके थोड़ा एक्टिंग स्किल्स लेके उसके बाद आपको बॉम्बे जाना है जाओ, नहीं तो डायरेक्ट अगर आपके पास फाइनेंशियली ठीक हो आप लोग सीधा डायरेक्ट बॉम्बे जाओ, उससे बेस्ट तो कुछ नहीं है। मतलब
एक एक ट्रेंड बीच में चला था कि सिर्फ जो दिखते अच्छा हैं उन्हें लीड रोल मिला करता था, जिनकी बॉडी अच्छी है उन्हें ही फ्रंट में रखा जाता था। जो लेकिन एक ट्रेंड अब आया जिन्हें जिसमें नवाज साहब हैं, जिसमें पंकज त्रिपाठी जी हैं और भी बाकी जो कलाकार हैं, अब उनको तवज्जो दी जाने लगी है। बाकी फिल्म्स के अंदर हम देख रहे हैं, वेब सीरीज़ के अंदर हम देख रहे हैं, जो एनएसडी से पास आउट हैं या एफटीआईआई से पास आउट हैं। तो कितना समझते हैं आप, कितना बदलाव आया है पहले की इंडस्ट्री में और अब की इंडस्ट्री में?
मुझे लगता था बहुत ही बदलाव, बहुत अच्छा बदलाव आया जो भी ये आया है। और पहले तो ऐसा नहीं है कि मतलब पहले भी लोग थे, लेकिन हाँ हीरो है तो बॉडी होनी चाहिए, लुक्स होने चाहिए, तो तो कॉन्सेप्ट था बॉलीवुड का बहुत ही गंदा सा, लेकिन अब चेंज हो चुका है, अच्छा है। आज तो नवाजुद्दीन सिद्दीकी भी हीरो बनता है, अपना रणबीर कपूर भी हीरो बनता है, तो अब स्क्रिप्ट डिमांड है, तो आजकल लोगों को समझ आ गया कि स्क्रिप्ट के अकॉर्डिंग काम करना है, शक्ल के अकॉर्डिंग काम नहीं करना।
अभी कौन कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं और आगे कौन कौन से प्रोजेक्ट आएंगे, कौन कौन से प्रोजेक्ट में काम कर चुके हैं?
अभी फ़िलहाल मैं एक साइन की है मैंने हिंदी फिल्म, जिसके लिए हमें तीन महीने के लिए शूट करने जाना है। वो दो कंट्रीज़ में शूट है, एक लंदन में, एक मलेशिया में, और उसके बाद बॉम्बे में थोड़ा सा उसका शूट है। और उसके अलावा मेरा शो कर रहा हूँ मैं संजीवनी, तो उसमें अभी ऑफ ट्रैक है, तो अभी कुछ एक स्टोरी थी, कुछ ऐसा कांड करके जाता हूँ, और उसके बाद अभी दोबारा से जाके मैं ज्वाइन करने वाला हूँ, तो थोड़ा ये है, और बाकी बस यही है फ़िलहाल तो।
क्या कहना चाहेंगे क्लास मैसेज, जो लोग मुंबई जाना चाहते हैं, जो एक्टर बनना चाहते हैं, जो थिएटर करना चाहते हैं, उनके लिए, जो मुंबई में रह रहे हैं उनके लिए, जो करनाल के लोग हैं, आपके दोस्त, आपके भाई हैं, उनके लिए?
बस यही कहना चाहता हूँ मैं कि अगर आपको मतलब इस चीज़ में शौक़ है तो पहले अपने आप से सौ बार पूछो कि मैं सच में कर सकता हूँ, इतने पेशेंस मुझ में है, इतना चीज़ें मैं वहाँ पर, अगर आप यहाँ पर राजा की ज़िंदगी जीते हो तो वहाँ पर आप नहीं जी सकते, क्योंकि अगर आप मतलब अंबानी भी होता है तो उसका बेटा अगर वहाँ पर बॉम्बे जाके शिफ्ट होगा तो वो फिर अय्याशी करेगा, वो सिर्फ स्ट्रगल नहीं करेगा। तो स्ट्रगल के लिए आपको सब कुछ छोड़ के ही करना पड़ता है। पहली बात तो पेशेंस, और दूसरी बात आप में थोड़ा टैलेंट होना चाहिए, तभी जाने का फ़ायदा है। मेरे को तो यही लगता है। वो दो चार छः महीने ट्रायल तो आप सिर्फ दिल को तसल्ली के लिए है, बट एक बार बैठ जाओ फिर तो कर ही लेते हैं। नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने बारह साल स्ट्रगल किया है, हम लोग तो कुछ भी नहीं है।
मेहनत, टैलेंट, पेशेंस, ये वो तमाम चीज़ें हैं वो जो आपको मुंबई में सफलता दिला सकती हैं। अगर आपको मुंबई जाना है तो आप में टैलेंट भी होना ज़रूरी है, आप में पेशेंस होना भी ज़रूरी है और लगन होनी भी ज़रूरी है कि हाँ मुझे यही काम करना है और मुझे आगे बढ़ना है। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि करनाल का लड़का है, आपका दोस्त है, आपका बेटा है रोबिन सोही, जो तमाम सीरियल्स में काम कर रहा है, तमाम फिल्म्स में काम कर रहा है, और उसे एक मजबूती मिलेगी, उसे एक उत्साह मिलेगा, उसे एक जोश मिलेगा कि लोग मेरे साथ हैं और मुझे तवज्जो देते हैं। Karnal Breaking News के लिए करनाल से हिमांशु नारंग।